Hello guys, welcome again to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG lectures. तो जैसा कि गाइस आप सभी को मालूम है BZYCT-131 आपका सब्जेक्ट कोड है एंड एनिमल डाइवर्सिटी हमारे बुक का नाम है और हम यूनिट सिक्स पढ़ रहे थे। यूनिट सिक्स में हमारा फाइलम नेमेटोड्स है, नेमेटोडा के बारे में पढ़ा है जिसे हम Aschlehelmenthes भी कहते हैं या फिर Nemathelminthes भी कहते हैं, ठीक है। तो उसके बारे में हमने पहले पार्ट में कुछ टॉपिक्स को कवर करा, जैसे कि इसके बारे में जो इंट्रोडक्शन वगैरह था वो हमने फर्स्ट पार्ट में कवर करा। फिर देन नेमेटोड्स के कुछ करेक्टरिस्टिक फीचर है उसके बारे में भी हमने पिछले पार्ट में जाना। तो देन पिछला पार्ट में हमने ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ा, लेकिन एक तरीके से कहते हैं ना, आ, किसी भी चैप्टर का पिलर है तो वो आपका पहला फर्स्ट पार्ट है। आप फर्स्ट पार्ट को देखिए, देन उसके बाद ये वाला जो लास्ट पार्ट मैं बनाने वाला हूँ उसको देखिए, क्योंकि आप फर्स्ट पार्ट नहीं देखेंगे तो देन लास्ट पार्ट आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो एक तरीके से मेरी गुजारिश है, आप जाके फर्स्ट पार्ट देखिए फटाफट जाके, देन उसके बाद लास्ट पार्ट पे आइए, ठीक है। आपको मैं डाल दूंगा ये आई बटन में या फिर एंड वीडियो में डाल दूंगा। देन उसके बाद आ, आप चाहे तो मुझे आ, क्या कहते हैं TELEGRAM Channel पे भी फॉलो कर सकते हैं। TELEGRAM Channel को जाइए फटाफट सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि वहाँ पे हम जितने भी अपडेट्स वगैरह है, जितने भी क्या कहते हैं अगर स्टडी मटेरियल वगैरह हो डालना हो मुझे, वह, वह सभी TELEGRAM Channel में ही डालूंगा, ठीक है। तो फटाफट जाइए, जितने भी बच्चे हैं, जितने भी सब्सक्राइब, सब्सक्राइबर्स हैं हमारे, वो फटाफट जाइए TELEGRAM Channel को भी सब्सक्राइब करिए, फटाफट जाके लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ठीक है। देन उसके बाद एक और अ, सूचना, एक और नोटिस, अ, आप सभी को एक तरीके से कॉन्ग्रेचुलेशन है हमारे एक एक प्रत्येक मेंबर को, जिन्होंने हमारे क्या है जीरो से लेके हंड्रेड प्लस सब्सक्राइबर तक हमारे साथ रहे, हमारे, हमारा अच्छा खासा साथ दिया है, ठीक है। और एक तरीके से उनके सक्सेस, उनके जो भी गोल है, उनके हम साथी बन के एक तरीके से उभरे हैं। तो एक तरीके से सभी को एक बार मेरे तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन एक एक मेंबर्स को, जो कि हमारे हंड्रेड प्लस सब्सक्राइबर्स तक अभी तक साथ बने हुए हैं। देन ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम फटाफट ये जो टॉपिक है, यानी आज जो हम क्लासिफिकेशन ऑफ फाइलम नेमेटोड्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, यानी जो आज है का जो टॉपिक होने वाला है उसमें हम क्या है क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। क्लासिफिकेशन अलग-अलग ग्रुप में किस तरीके से हम क्लासिफाई करते हैं नेमेटोड्स को। तो देन, आ, इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले जाइए फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी नोटिफिकेशंस आप सभी को मिलते रहे, ठीक है। हमें फैमिली को और भी बढ़ाना है, और भी ज़्यादा, ज़्यादा बच्चे को जोड़ना है, और भी स्टूडेंट्स को जोड़ना है, ताकि क्या है सभी को एक तरीके से, जो हमारे ओपन के स्टूडेंट्स हैं वो भी क्या बन सके, रेगुलर बन सके, ठीक है। ओपन को हमें क्या बनाना है, ओपन टू रेगुलर, सभी बच्चों को हमें रेगुलर बनाना है और, अ, अच्छे मार्क्स, अच्छे, अ, क्या कहते हैं रिजल्ट दिलवाना है, ठीक है। देन उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ फाइलम नेमेटोड्स की बात करें तो फाइलम जो है ये हमारा नेमेटोडा जो है, नेमेटोडा को हम दो क्लासेस में डिवाइड करते हैं। किस तरीके से, तो उनके अंदर जो प्रेजेंस होता है या फिर एब्सेंस होता है किसका, फैस्मिड्स का। फैस्मिड्स क्या होते हैं, तो फैस्मिड्स होते हैं मिनट पेयर्ड सेंसरी ऑर्गन्स। ये मिनट पेयर्ड सेंसरी ऑर्गन क्या होता है, मिनट का मतलब क्या होता है, तो मिनट ऐसा समझ लीजिए कि स्मॉल, कोई भी चीज क्या हो, छोटी हो, सूक्ष्म हो, माइक्रोस्कोपिक हो, उसे हम क्या कहेंगे, मिनट कहेंगे, ठीक है। माइक्रोस्कोपिक ज्यादा बेटर रहेगा, माइक्रोस्कोपिक, ठीक है। तो मिनट का मतलब क्या होगा, माइक्रोस्कोपिक पेयर्ड, यानी क्या होंगे, जो भी होंगे वो दो होंगे, नंबर ऑफ, uh, सेंसरी ऑर्गन्स क्या होंगे, टू होंगे, याद रखिएगा टू ऑर्गन्स होंगे। देन ये क्या है, इसे हम कीमो रिसेप्टर भी कहते हैं। कीमो रिसेप्टर जो भी केमे-, uh, केमिकल क्या है रिएक्शंस होगा उसको वो क्या कर सके, रिसेप्ट कर सके सेंसरी ऑर्गन। तो देन उसके अंदर जो एब्सेंस और प्रेजेंस मैंने बता दिया जो फैस्मिड का होता है, उसके बेसिस पे हम क्या है ऑर्गेनिज्म को दो क्लास में क्लासीफाई करते हैं। उसका जो लोकेटेड लोकेशन की बात करें तो वो पोस्टेरियरली टू एनस, यानी जो फैस्मिड्स होते हैं वो क्या होगा, एनस की तरफ लोकेशन होता है उनका। तो देन अभी हम इसको अच्छे से विस्तार में आपको डिटेल में चीजें बताने वाले हैं। तो देन बात करें हम क्लास सेसरनेटा की बात करें, क्या है सेसरनेटा की बात करें, नेंटिया, हाँ नेंटिया, ठीक है, सेंसरनेटिया नेंटिया की बात करें तो इसको हम फैसमीडिया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं गाइस, फैसमीडिया भी बोलते हैं। ऑलमोस्ट ये क्या होते हैं, टेरेस्टेरियल होते हैं, यानी क्या है ये लैंड में पाए जाते हैं। देन उसके बाद हम बात करें मेनी आर क्या है, इंपॉर्टेंट पैरासाइट्स होते हैं, यानी ये पैरासाइटिक होते हैं। इनको क्या चाहिए होता है, एक होस्ट चाहिए होता है अपनी लाइफ साइकिल को पूरा करने के लिए, उसके अंदर वो क्या करते हैं, अपने न्यूट्रिशन को फुलफिल करते हैं। देन उसके बाद हम बात करें ये ज्यादातर क्या है, फ्री लिविंग, कुछ मतलब क्या होते हैं फ्री लिविंग भी होते हैं स्पीसीज जो कि क्या है सॉइल्स में रहते हैं, सॉइल में, मिट्टी में ये क्या है लिव करते हैं, रहते हैं। बात करें एम्फिड्स जो है, एम्फिड्स आपका क्या है, सेंसरी एंड पोर लाइक क्या होता है, located in lateral lips. Lateral lips कहने का मतलब क्या है, आ, तो ये जो हमने एस्केरिस बनाया था या फिर जो भी आपका Round worm है, कुछ इस तरीके से इनके थ्री लिप्स होते हैं, लिप्स है ना, माउथ वाला जो पार्ट है, इस तरीके से मैं बताने की कोशिश करता हूँ। इतना ज़्यादा बड़ा तो नहीं होता, बट अगर मैं दिखाना चाहूँ तो उनके थ्री लिप्स होते हैं। क्या होते हैं, थ्री लिप्स होते हैं। तो कुछ इस तरीके से। तो ये लेटरल लिप्स की बात कर रहे हैं, जो क्या हो, इस साइड हो लेटरल लिप्स, नहीं इस साइड, हाँ इस साइड लेटरल लिप्स। तो ये जो लेटरल लिप्स जो होंगे वहां पे क्या होंगे, सेंसरी एंड पोर लाइक जो आपके क्या होते हैं ऑर्गन्स होते हैं, वो क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। क्या होंगे, लोकेट करते हो लेटरल लिप्स के पास। तो वो क्या कहलाते हैं गाइज, वो एम्फिड्स कहलाते हैं। ये क्या है, एम्फिड्स, ठीक है। एफिड्स से मत कर लीजिएगा, एफिड्स होते हैं जो आपके प्लांट्स वगैरह में जो इंसेक्ट एक तरीके से लग जाते हैं वो एफिड्स होते हैं। एम्फिड्स अलग होते हैं। एम्फिड्स क्या है, जस्ट अ पार्ट ऑफ क्या कहते हैं Round worm है ना, सेंसरी ऑर्गन होते हैं। तो एक तरीके से आप समझ गए होंगे। देन उसके बाद हम बात करें फैस्मिड्स, फैस्मिड्स भी प्रेजेंट होते हैं, phasmids are present. Epidermal cells and uni और मल्टी न्यूक्लिएट, इनमें जो एपिडर्मल सेल्स होता है गाइस, एपिडर्मल सेल्स मैंने बताया था जस्ट क्यूटिकल, Cuticle layer जो था, ये जो नॉन लिविंग लेयर होता है ना, नॉन लिविंग लेयर होता है जिसे हम क्या कहते हैं गाइस, क्यूटिकल कहते हैं, क्यूटिकल। तो क्यूटिकल के नीचे जस्ट एपिडर्मल सेल्स पाया जाता है, उसके अंदर आपके क्या है, यूनी या फिर वो मल्टी न्यूक्लिएटेड हो सकते हैं, यानी किसी सेल में क्या है, या तो सिर्फ एक न्यूक्लियस पाया जा सकता है या फिर उसमें क्या है मल्टी न्यूक्लिएट, यानी बहुत सारे न्यूक्लियस भी पाए जा सकते हैं। हम बात करें एक्सक्रेटरी ग्लैंड्स की या फिर एक्सक्रेटरी कैनाल्स की, इसके अंदर प्रेजेंट होता है, ये भी मैंने बताया था। एग्जाम्पल्स की बात करें तो इसमें एस्केरिस हो गया, एनसाइक्लोस्टोमा हो गया, देन उसके बाद एंटेरोबियस हो गया, या फिर वुचेरिया, फिर रेबिडिट्स है, ये सारे इसके क्या है एग्जाम्पल है, स्पीसीज है जो कि क्या है क्लास सेसरनेंटिया में पाए जाते हैं या फैस्मिडिया में पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बताना चाहूँ, नहीं नहीं पहले ये वाला नीचे कर दे, एम्फी एम्फेस्मीडिया की बात करें तो देन उसके बाद दूसरा क्लास हमारा आता है जो कि है हमारा एडेनोफोरिया, ठीक है। एडेनोफोरिया को हम क्या कहते हैं, एफएस मीडिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस, एफएस मीडिया भी कहते हैं। याद रखिए ये कुछ क्लास जो होते हैं ना, क्योंकि हम क्या है हायर लेवल की एजुकेशन ले रहे हैं, हम हायर क्लासेस के बारे में पढ़ रहे हैं ना चीज़ों के, तो हमें ज़्यादा चीज़ों के बारे में जानना जरूरी है, ठीक है। हम इलेवन ट्वेल्थ में नहीं है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को रिमाइंड करके चलना है। देन उसके बाद हम बात करें ये जो है क्या है ग्रुप क्या होते हैं, पॉलीफाइलेटिक। पॉलीफाइलेटिक मैंने बता दिया, ये ग्रुप पॉलीफाइलेटिक इसलिए कहलाते हैं क्योंकि जो इनके एंसेस्टर्स होते हैं, इनमें जो पाए जाने वाले ऑर्गेनिज्म स्पीसीज होते हैं, इनके एंसेस्टर एंसेस्टर जो होते हैं वो क्या हो सकते हैं, डिफरेंट हो सकते हैं, ठीक है, डिफर हो सकते हैं, है ना। अलग अलग एंसेस्टर से निकले हुए ऑर्गेनिज्म होते हैं ये। बस इनमें कॉमन क्या होता है कि ये क्या होते हैं, सूडोसील इनके अंदर प्रेजेंट होता है। क्या होता है, सूडो सील प्रेजेंट होता है, यानी सूडो कैविटी प्रेजेंट होता है, फॉल्स कैविटी प्रेजेंट होता है, यही कॉमन है। बाकी इसमें क्या है, पॉलीफाइलेटिक हो सकते हैं ये एंसेस्टर्स इनके डिफरेंट एंसेस्टर क्या, तो एंसेस्टर इनके पूर्वज, ठीक है, याद रखिएगा पूर्वज। बात करें हम मोस्ट आर क्या है, फ्री लिविंग है, ज्यादातर ये क्या है फ्रीली लिव करते हैं, कुछ पैरासाइट भी होते हैं, यानी पैरासाइटिक किसी होस्ट पे लाई करते हैं। देन उसके बाद हम बात करें free living species include some terrestrial and almost are fresh water and marine nematodes. Free living species जो है उसमें आपके क्या है, कुछ आपके टेरेस्टेरियल हो सकते हैं, कुछ आपके ज्यादातर आपके मतलब ऑल फ्रेश वाटर वाले हो सकते हैं, और कुछ मरीन नेमेटोड्स भी पाए जाते हैं। तो ये कुछ फ्री लिविंग स्पीसीज हैं जो कि तीनों एनवायरनमेंट में, तीनों कंडीशन में पाए जाते हैं। बात करें variously shaped amphids located behind leaves, क्या है लिप्स के बिहाइंड क्या है, बहुत सारे जो वेरियसली अलग अलग शेप्ड के एम्फिड्स क्या है लोकेटेड। एम्फिड्स मैंने अभी बताया था यहाँ पे, यहाँ पे कहाँ बताया था मैंने, एम्फिड्स बताया था, जो कि सेंसरी पोर्स होते हैं या सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं, वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं, उनके लेटरल लिप्स में प्रेजेंट होते हैं। बात करें लैक फैस्मिड्स, क्या होता है इसमें फैस्मिड्स नहीं होता, कम होता है या बोलो नहीं होता है ना। एंड एपिडर्मल सेल्स आर क्या है, यूनिन्यूक्लिएट। इसमें क्या है कि यूनि और मल्टी न्यूक्लिएटेड दोनों हो सकता था, यानी जो एपिडर्मल सेल्स है उसके एक न्यूक्लियस या फिर मल्टी न्यूक्लियस दोनों हो सकता था। बट ये क्या है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको यूनिन्यूक्लिएटेड मिलेगा, यानी एक ही न्यूक्लियस आपको एक सेल में प्रेजेंट मिलेगा। बात करें एक्सक्रीटरी ग्लैंड्स की, तो एक्सक्रीटरी ग्लैंड्स इसके अंदर प्रेजेंट होता है, एक्सक्रीट करता है ये। नो एक्सक्रीटरी कैनाल्स, इसमें एक्सक्रीटरी कैनाल्स प्रेजेंट था, ठीक है, एक्सक्रीटरी ग्लैंड्स और कैनाल दोनों प्रेजेंट था, बट इसमें क्या है एक्सक्रीटरी ग्लैंड प्रेजेंट है जिसके थ्रू वो एक्सक्रीट करता है, बट इसके अंदर एक्सक्रीटरी कैनाल प्रेजेंट नहीं होता। इसमें सिर्फ एक ही एग्जांपल दे रखा है यहाँ पे, इसका नाम है ट्रिचिनेला। क्या है, ट्रिचिनेला। तो देखिए क्या है, एम्फिड्स और फैस्मिड्स को आप कुछ इस तरीके से याद रखने की कोशिश करिए। यहाँ पे मैं लिखता हूँ, देखिए यहाँ मैं एम्फिड्स की बात कर रहा था, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ इसे, जगह मिल जाए मुझे। यहाँ पे मैं एम्फिड्स की बात कर रहा था। एम्फिड्स, एम्फिड्स किसे कहेंगे और एम्फिड्स क्या होता है? तो एम्फिड्स की बात करें, वो क्या होता है, सेंसरी न्यूरॉन होता है। क्या होता है गाइस, सेंसरी न्यूरॉन होता है, जो कि आपके कहाँ प्रेजेंट्स होते हैं। यहाँ पे मैं लिख दूं सेंसरी न्यूरॉन ई, हाँ, neuron on lateral leaves, leaves lateral, समझ में आ रही है बात? जो आपके सेंसरी न्यूरॉन क्या होते हैं, जो लेटरल लीव्स में प्रेजेंट होते हैं, वो क्या कहलाता है, एम्फिड्स कहलाते हैं। वो एम्फिड्स कहा जाता है उनको, आ, उस एरिया को। एंड उसके बाद फैस्मिड्स क्या होते हैं, तो ये फैस्मिड्स मैं लिख दूं, फैस्मिड्स वो हो जाते हैं सेंसरी जो आपके क्या होते हैं न्यूरॉन होते हैं, वो क्या है, आ, यहाँ पे लिख दूं मैं सेंसरी न्यूरॉन जो होते हैं आपके, वो कहाँ पे होंगे, तो एट पोस्टीरियर, पोस्टीरियर कहिए या ना कहिए, ये हम कह सकते हैं कि वो पोस्टीरियर टू द एनस होता है। क्या होता है, एनस के पास होता है, टू द एनस, ठीक है। तो यानी जो सेंसरी न्यूरॉन है वो आपके क्या है, पोस्टीरियर एंड के पास होगा, उसे हम फैस्मिड कहेंगे। एनस के पास, याद रखिएगा उसका जो एंड है, पोस्टीरियर एंड है, वहां पे एनस प्रेजेंट होता है, वहां पे उसके फैस्मिड्स मौजूद होते हैं जिसमें सेंसरी न्यूरॉन्स होता है, जिससे वो सेंस कर पाता है। देन फैस्मिड्स की बात करें तो ये लेटरल लिप्स पे होता है, तो एक तरीके से ये माउथ के साइड होता है, ये फैस्मिड्स क्या होता है, एनस के साइड होता है। ये कॉमनली आप समझ सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। माउथ में किधर, तो लेटरल लिप्स के पास होता है। तो यहाँ पे ये बात ध्यान रखिएगा, जब हम क्लास फैस्मीडिया की बात करेंगे तो फैस्मीडिया में आपके क्या होंगे, एफिड्स प्रेजेंट होंगे, है ना। लोकेट कहाँ होगा, लेटरल लिप्स से फैस्मिड्स भी प्रेजेंट होंगे, दोनों प्रेजेंट होंगे, एम्फिड्स और फैस्मिड्स दोनों प्रेजेंट होंगे फैस्मीडिया में। एंड एफएस मीडिया में सिर्फ और सिर्फ आपके क्या है, आपके फैस्मिड्स प्रेजेंट होंगे, सॉरी एम क्या मैं बोल रहा था, एम्फिड्स प्रेजेंट होंगे, फैस्मिड्स क्या होगा, लैक होगा, नहीं होगा इसमें, ठीक है, याद रखिएगा।
देन उसके बाद हम बात करें, यहाँ पे कुछ आपके ऑर्गेनिज्म का स्ट्रक्चर दे रखा है। यहाँ पे मैन एनसाइक्लोस्टोमा, यहाँ पे देखिए एनसाइक्लोस्टोमा ड्यूडेनेला है, ये डेनिल, डेनिल, हाँ ड्यूडेनल है ये। तो देन यहाँ पे हम देख सकते हैं, और यहाँ पे ऊपर में उसके बगल में फीमेल भी है, एनसाइक्लोस्टोमा ड्यूडेनल आपका फीमेल वाला भी है। यहाँ पे कुछ लेटर लैंड भी है, कुछ आपका ये देखिए यहाँ पे मैं बता दूं तो ये एक तरीके से ये ऑर्गेनिज्म आपके मैं, मैंने कल भी बताया था ये क्या होते हैं, सेक्सुअली डायमॉर्फ्स होते हैं या फिर डायमॉर्फ, हाँ डायमॉर्फ्स कह सकते हैं, डायमॉर्फ्स होते हैं। सेक्सुअली डायमॉर्फ्स मैंने बता दिया कि कोई क्या है कि मेल और फीमेल जो है, मेल और फीमेल आपको क्या है देख के ही मालूम चल जाए कि ये मेल है ये फीमेल है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो ए वाला है ये मेल है, क्यों? क्योंकि इसका जो साइज है, इसका साइज आपको क्या है बहुत छोटा देखने को मिलेगा as compare then female, uh, organism, ठीक है। तो फीमेल ऑर्गेनिज्म से आप देख सकते हैं, कंपैरिजन करेंगे तो देन आपको लगेगा कि ये छोटा है ये बड़ा है, तो देन ये क्या है सेक्सुअली डायमॉर्फिज्म है, यानी ये हम इसको क्या है इस तरीके से हम पहचान सकते हैं। और भी बहुत सारी ऐसी ऐसी चीजें हैं जिसके थ्रू हम पहचान सकते हैं। बात करें हम माउथ की, तो इसके अंदर आपको माउथ मिल जाएगा, बक्कल कैविटी भी मिल जाएगा, दोनों के अंदर प्रेजेंट है, है ना। बक्कल कैविटी यानी यहाँ पे जो, अ, माउथ के अंदर जो स्पेस होता है वो इसका क्या है यहाँ पे प्रेजेंट होगा। देन इसके बाद नर्व रिंग भी पाया जाएगा, यहाँ पे रिंग लाइक स्ट्रक्चर है, है ना, तो रिंग नर्व रिंग पाया जाएगा। देन फाइनेक्स आपका, आ, मेल में पाया जाता है, फीमेल में भी पाया जाता है, दोनों में आपका मिल जाएगा। देन उसके बाद टेस्टिस की बात करें तो यहाँ जस्ट आप, आ, नर्व रिंग के नीचे जाएंगे, एक्सक्रीटरी पोर के नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको टेस्टिस मिल जाएगा मेल में, ठीक है, याद रखिएगा। एक्सक्रीटरी पोर्स ज्यादा नीचे नहीं, जस्ट इसके नेक के नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको क्या है एक्सक्रीटरी पोर्स मिल जाएगा, जिससे क्या है जो भी हार्मफुल या टॉक्सिक एलिमेंट्स जो भी है वो क्या कर सकते हैं यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो ये आपको एक्सक्रीटरी पोर्स मिल जाएंगे यहाँ पे। देन हम बात करें वैस डिफरेंस, जिसके थ्रू क्या है स्पर्म्स क्या करते हैं, आ, इसके अंदर से, आ, रिलीज होता है, है ना। टेस्टिस है, टेस्टिस से स्पर्म बनता है, देन उसमें से ये जो आपका जो ट्यूब लाइक जो सेव होता है जो आपके नॉर्मल मेल और फीमेल्स में दिखते हैं, तो मेल की बात कर रहा हूं ना मैं, तो वास डिफरेंस मौजूद होता है। Vesicula seminalis, ejaculatory duct, ejaculatory duct क्या होता है, जिधर से क्या होता है इजैक्यूएशन होता है, स्पर्म्स का इजैक्यूएशन होता है, यहाँ से इजेक्ट करता है। देन उसके बाद ये इधर आता है, इधर आता है किधर, किस साइड, तो ये जो आपका एलिमेंट्री कैनाल जो नीचे की ओर जा रहा है इस तरीके से, ये देखिए क्या है, ये सीमेंट ग्लैंड भी है, बहुत सारे ग्लैंड है। कॉपुलेटरी स्पाइक्यूल्स, ये यहाँ पे कॉपुलेटरी स्पाइक्यूल्स है। स्पाइक्यूल्स क्या है, कॉपुलेटरी स्पाइक्यूल्स ये होता है जैसे कि अगर मैं फीमेल से, यहाँ पे फीमेल का भी मैं बताता चलूँ साथ साथ, यहाँ तक मैंने छोड़ दिया मेल वाला स्ट्रक्चर। यहाँ पे फीमेल देखेंगे तो विद इन फीमेल में भी सेम सिमिलर सारे ऑर्गन सिमिलर मिलेंगे, यहाँ पे भी से, अ, सर्विकल ग्लैंड इसमें मिलेगा, इसमें मिलेगा, है ना, सेफोलिक ग्लैंड इसमें ही मिलेगा, इसमें मिलेगा। बात करें इसमें डिफरेंस क्या है, तो इसमें क्या है वेजाइना हो गया, गोनोफोर हो गया, ओवेरी, यूटरस और ये मिडगट, ये, ये क्या है फीमेल ऑर्गन्स हैं जो कि फीमेल में ही पाए जाते हैं। अगर मैं ब-, बताता चलूँ आपको कि इसमें जो जेनेसियल पोर है, जेनेसियल पोर कहिए या फिर गोनोफोर कहिए, ठीक है। जेनेसियल पोर जो है इसमें क्या होता है, सेपरेट होता है, फीमेल में सेपरेट होता है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये एलिमेंट्री कैनाल आया और ये एलिमेंट्री कैनाल यहाँ पे एनस में जाके कंप्लीट हो गया, खत्म हो गया। देन यहाँ पे प्रोक्टोडायम भी है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इनका स्ट्रक्चर होता है। तो मैंने बताया कि गोनोफोर जो होता है, जहां से आपका एग का फॉर्मेशन होता है, जहां पे फर्टिलाइजेशन होता है, वो गोनोफोर इनका सेपरेट होता है। यानी यहाँ पे थ्री ओपनिंग हो गई, ये मैंने पिछले वीडियो में बताया भी था आपको, माउथ हो गया, गोनोफोर हो गया और एनस हो गया, इनकी यहाँ पे थ्री ओपनिंग्स हो गए। लेकिन हम बात करें मेल ऑर्गेनिज्म की, मेल में सिर्फ दो ही ओपनिंग होती है, यानी एक माउथ हो गया और एक आपका एनस हो गया। एनस से ही आपका सटा हुआ यहाँ पे इस तरीके से जो इजैकुलेशन होता है स्पर्म्स का, वो जाके इधर ही क्या नाम है एनस के पास ही खुलता है। इस, इस पार्ट को हम क्या कहते हैं गाइस, जहां पे क्या है कि आपका वेस्ट पार्ट भी एक्सक्रीट होता है यहाँ पे, एंड देन क्या है आपका अ, जो स्पर्म्स है उसका भी यहीं पे क्या है रिलीज करता है। तो ये वाला जो आपका क्लोएका कहलाता है, क्या कहलाता है guys, C L O A C A, cloaca, ठीक है। ये क्लोएका अपार्चर है, ठीक है। देन बात करें कॉपुलेटरी स्पाइक्यूल्स की, तो कॉपुलेटरी स्पाइक्यूल्स क्या करता है, ये जाके ये आ, इनका जो गोनोफोर है इसमें जाके अटैच हो जाता है। ये क्या हो जाता है, इसमें जाके अटैच होके देन उसके बाद इसमें क्या होता है, स्पर्म रिलीज कर देता है गोनोफोर में। देन यहाँ पे फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होता है, यहाँ पे फिर ये एग का प्रोडक्शन करते हैं। तो कुछ इस प्रकार से इसमें क्या है, फर्टिलाइजेशन भी आपको देखने को मिलता है। हम बात करें माउथ वाला स्ट्रक्चर, तो ये कुछ इस तरीके से आपका माउथ वाला स्ट्रक्चर होता है, माउथ वाला स्ट्रक्चर होता है। यानी बक्कल कैविटी की बात करें तो कुछ बक्कल कैविटी कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको दिख रहा है। ये क्या है गाइस, बक्कल कैविटी है। और इसके बाद यहाँ पे आपके इसमें तीथ्स भी मौजूद हैं, यहाँ पे देख रहे होंगे गाइस आपके ये तीथ्स हैं, है ना, तीथ्स है जिससे कि वो फूड को क्या कर सकते हो, खा सकते हो, ठीक है। आ, तो देन उसके बाद आप देखिए यहाँ पे फ्राइनेक्स भी मौजूद है, यहाँ पे देखिए ये फ्राइनेक्स है, ये आपका आ, क्या है, न्यू कैरेक्टरिस्टिक्स है जो कि आपका इसी ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है। बात करें हम इसके पोस्टीरियर रीजन की बात करें, पोस्टीरियर रीजन ही है ना ये। देन इसके बाद एक मिनट मैं थोड़ा सा स्किप कर रहा हूँ, सॉरी थोड़ा वीडियो को पॉज करना पड़ गया हमें, बट uh, फिर से हम कंटिन्यू करते हैं। तो देन यहाँ पे देख सकते हैं ये डी वाला जो रीजन है ये क्या लिखा पड़ा है यहाँ पे, पोस्टीरियर एंड है। हाँ मैं सही बता रहा था, ये पोस्टीरियर एंड है। ये जो लास्ट वाला जो आपका पार्ट होता है यहाँ पे आपके रेज इस तरीके से होते हैं जिससे कि वो थोड़ा सा मूवमेंट वगैरह कर पाता होगा। देन उसके बाद ये डोर्सल रे है, बुरसा है, कुछ इस तरीके से इनका दिखता है। देन इसके बाद ये जो आपका ये जो लास्ट वाला जो पार्ट है इसको हम क्या कहते हैं, फर्स्ट स्टेज ऑफ रैब्डिफॉर्म, ठीक है। रैब्डिफॉर्म ये क्या है, रैब्डिफॉर्म क्या है, तो रैब्डिफॉर्म में भी इसका लार्वा होगा, लार्वल स्टेज है क्या, हाँ लार्वा है, ठीक है। रैब्डिफॉर्म आपका इसमें लार्वा देखने को मिलेगा। तो कुछ लार्वा का स्ट्रक्चर इस तरीके से देखने को मिलेगा। इसमें क्या है, एनस मिलेगा, स्मॉल जेनेसियल प्रीमोडियम भी मिलेगा, है ना, and oesophagus, long buccal cavity. ज्यादा इसमें स्ट्रक्चर या मैं बोलूं ऑर्गेनाइजेशन नहीं देखने को मिलेगा, बट कुछ इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर होगा। तो रेवडीफॉर्म क्या होता है, लार्वल स्टेज इसमें मिलता है। हमने अभी पढ़ा भी था कि क्या है कि ये डायरेक्ट इनमें क्या होता है, डेवलपमेंट होता है, लेकिन कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म है जिसमें लार्वल स्टेजेस देखने को मिलते हैं। बात करें सम वेल नोन एग्जांपल्स की जो कि पैरासाइटिक नेमेटोड्स होते हैं, यानी एस्केरिस की बात करें, एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स की बात करें, जो कि क्या है ह्यूमन के अंदर पाए जाते हैं, ह्यूमन के इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं, जिसे इंटर क्या कहते हैं, इंटेस्टाइनल, यहाँ पे मैं लिख दूँ इंटेस्टाइनल Round worm, ठीक है, इंटेस्टाइनल Round worm भी इन्हें हम कहते हैं। तो इंटेस्टाइनल Round worm क्या है, आपका जो इंटेस्टाइन देखा होगा, एलिमेंट्री कैनाल है, मतलब कई सारे क्या है हमारे ये जो वॉर्म्स है हमारे एलिमेंट्री कैनाल को काफी ज्यादा पसंद करते हैं। आ, इससे पहले जो हमने फ्लैट वॉर्म पढ़ा था, है ना, जिसे पोक वॉर्म भी कहते हैं, फ्लैट वॉर्म भी आपका क्या है इंटेस्टाइन को काफी ज्यादा पसंद करता है, ये हमारे इंटेस्टाइन में आ जाता है। देन इसी तरीके से Round worm भी आ जाता है। तो Round worm हमारे क्या है अंदर चला जाता है, जिसको हम एस्केरिस, एस्केरिस ल्यूम्ब्रिकोइड्स भी कहते हैं। आ, तो ये एक और है एस्केरिस मेगलोसेफेला, ठीक है, मेगलोसेफेला जो है, मेगालोसेफेला जो है वो किसमें पाया जाता है, तो हॉर्स जो होते हैं ना, घोड़े, घोड़े के इंटेस्टाइन में पाया जाता है। तो याद रखिए, कुछ कुछ मैं बताता चलता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा जूम कम करता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले मैं लिखूंगा ए एस्केरिस, दू, दूसरा क्या है, एक स्पीसीज क्या है, तो ल्यूम्ब्रिकोइड्स, ठीक है। ये किसमें पाया जाता है, तो याद रखिएगा ह्यूमन बीइंग में पाया जाता है ये, ह्यूमन बीइंग। साथ साथ हम चलते जाएंगे। देन उसके बाद दूसरा एस्केरिस आता है, एस्केरिस कौन सा है, मेगालो, मेगालोसेफेला, ठीक है। अरे अरे अरे, तो मेगालोसेफेला जो है आपका यहाँ, हाँ, मेगालोसेफेला किसमें पाया जाता है, तो हॉर्स में पाया जाता है, इसमें हॉर्स में। और याद रखिएगा ये जितने भी मैं लिख रहा हूँ H O R S E, ठीक है, तो ये जो हॉर्स है, हॉर्स के अंदर इंटेस्टाइन जो होते हैं, इंटेस्टाइन्स में पाया जाता है, याद रखिएगा इंटेस्टाइन्स में ही पाया जाता है। देन उसके बाद क्या है कि जो एस्केरिस है, एन एस्केरिस फीमेल, जो फीमेल होती है एस्केरिस में, वो क्या है लगभग लगभग दो लाख अंडे क्या है रोज दे सकती है। यानी इनकी इतनी ज्यादा कैपेसिटी होती है कि वो क्या कर सकें, दो लाख अंडे क्या कर सकते हैं एक बार में, एक दिन में ये क्या कर सकती है, ले कर सकती हैं। Which passes out through the along the stools of the host, यानी जो क्या है स्टूल्स रिलीज करता है, या मैं बोलूं फाइसिस रिलीज करता है।
चाहे वो हॉर्स हो चाहे ह्यूमन बीइंग हो, वो जो रिलीज करता है उससे क्या हो जाता है, होस्ट के आ, क्या कहते हैं, होस्ट से वो बाहर आ जाता है। स्टूल्स और फाइसेस समझ ही रहे होंगे आप, वेस्ट मटेरियल जिसे कहते हैं हम, वेस्टेज जो वेस्ट हम रिलीज करते हैं, है ना, तो जो वेस्ट होता है उसके थ्रू वो क्या हो जाता है, एग्स बाहर आ जाते हैं। The eggs remain alive for in the soil. क्या है कि ये जो अंडे जो होते हैं ये काफी साल तक क्या है अलाइव रह सकते हैं, जीवित रह सकते हैं। They gain entry into the क्या है एलिमेंट्री कैनाल थ्रू, क्या है alimentary canal through, alimentary canal से किस तरीके से अंदर आते हैं, contaminated food and there is tiny juveniles come out through the eggs, then burrow the intestinal wall, enter the veins and lymph vessels. क्या है कि ये इंटर कैसे करते हैं वापस से, जैसे कि मान लीजिए कि स्टूल से क्या है, फाइसेस से, ये वेस्ट मटेरियल से हमारे अंदर जो हमने एक्सक्रीट कर दिया उससे वो बाहर आए, देन उसके बाद वो क्या है इंटर कैसे करते हैं, तो जो वेस्ट हो गया मतलब कंटामिनेटेड फूड हो गया या फिर वाटर हो गया, उसके थ्रू क्या होता है वो हमारे बॉडी के अंदर एंटर कर जाता है। उसमें जो टाइनी जुवेनाइल्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, एग से बाहर आ जाते हैं। अब ये जब एग से बाहर आते हैं तो वो क्या कर देते हैं, पेनिट्रेट कर देते हैं इंटेस्टाइनल वॉल को। पेनिट्रेट कहिए, पेनिट्रेट कहिए या फिर ब्यूरो, खोद देते हैं एकदम, क्या है, खोद देते हैं। पेनिट्रेट करके हमारे इंटेस्टाइनल वॉल में दाखिल हो जाते हैं, इंटेस्टाइनल वॉल में दाखिल हो जाते हैं, घुस जाते हैं। और देखिए कई सारी बीमारियों का भी कारण बनते हैं, जैसे कि इसमें क्या है, from where they are carried to the heart and from the lungs. क्या है ये uh, हमारे जब जैसे क्या है uh, uh, जो हमारे ब्लड वेसल्स होते हैं, ब्लड वेसल्स के थ्रू ये कहाँ पहुंच जाते हैं, ये हमारे हार्ट तक पहुंच जाते हैं। और हार्ट से पहुंचने के बाद ये क्या है, हमारे लंग तक भी, लंग्स जो होते हैं लंग्स के अंदर भी पहुंच जाते हैं। और उसके बाद वो पेनिट्रेट कर देते हैं, लंग्स को भी पेनिट्रेट करके उसके अंदर जो alveoli, alveoli just a unit of lungs, ठीक है, यूनिट ऑफ लंग्स आपका एल्वियोली होता है, यानी ये एल्वियोली में पहुंच जाता है। एंड देन जब जैसे ही एल्वियोली पे पहुंच के जब ट्रैकिया में एंटर कर जाता है ये, तो ये एक तरीके का इन्फेक्शन फैला देता है। इन्फेस्टेशन लिखा है यहाँ पे, इन्फेस्टेशन यानी संक्रमण कह सकते हैं, इन्फेक्शन कह सकते हैं, हैं? तो एक तरीके से ये सीवियर हो जाता है। क्या हो जाता है, सीवियर, बहुत ही ज्यादा आ, आ, क्या कहते हैं, लास्ट स्टेज में चला जाता है, जिससे कि क्या हो जाता है कि अगर कोई होस्ट इससे पीड़ित है, ठीक है, इन्फेक्टेड है, तो देन वो क्या आता है, उसे निमोनिया भी हो सकता है। इस स्टेज में अगर पहुंच जाए, यानी वो जो आपका Round worm है वो आपके ट्रैकिया तक पहुंच जाता है, एल्वियोली तक पहुंच जाता है, तो देन वो क्या है, आप बीमार होने वाले हो, इन्फेक्शन आपका क्या है, निमोनिया में बदल जाता है, है ना, वाटर्स वगैरह जमा हो जाते हैं ना, तो जिससे क्या हो जाता है, हमें निमोनिया हो जाता है, हमें सांस लेने में तकलीफ होने लगती है, तो निमोनिया हो जाता है गाइस। देन उसके बाद when they reach pharynx they may be swallowed. क्या है, जब हमारे फाइनेक्स तक पहुंचता है, मान लीजिए जब हम कोई खाना खाते हैं उसके अंदर क्या है, कंटामिनेटेड uh, खाना है, फूड है, कंटामिनेटेड फूड है, कंटामिनेटेड यानी मिलावटी। क्या है? मिलावटी। क्या मिलावट होगा? तो उसके अंदर Round worms होंगे। क्या होंगे? Round worms होंगे। Round worms के एग होंगे, Round worms के एग होंगे। याद रखिएगा एग्स क्या हो जाते हैं हमारे वाटर एंड फूड के अंदर से आ, क्या होता है मिक्स होके हमारे अंदर बॉडी के अंदर एंटर कर जाते हैं। देन फाइनेक्स से होके दे मे बी स्वेलोड, हम क्या कर सकते हैं स्वेलो कर लेते हैं। Passing through the stomach, stomach से पास होने के बाद and maturing in about two months after ingestion of egg. क्या है कि अगर हम इस एग्स को अगर खा ले तो ये तुरंत असर नहीं करता गाइस, टू मंथ्स का समय लेता है। टू मंथ्स के बाद इसमें से एग हैच आउट होता है, उसमें से क्या है आपके जो स्मॉल ऑर्गेनिज्म होते हैं वो बाहर आते हैं, वो निकलते हैं इंजेक्शन होने के बाद। देन उसके बाद क्या है इंटेस्टाइन से वो फीड करना स्टार्ट कर जाते हैं। क्या है इंटेस्टाइन में जो भी हम कुछ बचा कुचा जो भी हम खाते हैं उससे क्या है वो फीड करना स्टार्ट कर देते हैं। Intestinal contents and cause various symptoms. And then उसके बाद क्या है बहुत सारे सिम्टम्स भी देखने को मिलते हैं, इंक्लूडिंग इंटेस्टाइनल ब्लॉकेड। ब्लॉकेड क्या होता है तो एक तरीके से ब्लॉक कर देना, क्या है ब्लॉक कर देना, इंटेस्टाइन ब्लॉक हो जाता है। कैसे? In present in large number, यानी ये इतना ज्यादा इतना ज्यादा रिप्रोड्यूस कर लेते, इतने ज्यादा इन मतलब काफी सारी संख्या में अंडे जाते हैं इनके, तो कई सारे अंडे मिलके क्या कर लेते हैं, इतना खा खा के खा खा के वो क्या कर देते हैं, ये जो आप देख रहे हैं ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो हमारा आंत होता है, इंटेस्टाइन होता है, इसको ब्लॉक कर देते हैं। बिल्कुल यहाँ पे बहुत सारे गुच्छे में एक तरीके से बंचेज ऑफ आपको क्या मिल सकता है, Round worms यहाँ पे कलेक्ट हो सकते हैं। अगर आप यूट्यूब पे सर्च करें तो कुछ ऐसे videos दिख भी सकते हैं। तो पहले के समय में बहुत ज़्यादा बच्चों को ये चीज़ हुआ करता था। आजकल तो बहुत सारी ऐसी ऐसी दवाइयाँ हैं, एल्बेंडाजोल है, है ना, एल्बेंडाजोल नाम सुने होंगे। ये क्या करता है, इन सारी जो Round worms को क्या कर देता है, हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में ही किल कर देता है। तो ये क्या है, बंचेज ऑफ Round worms जो है आपके वर्म्स को क्या कर देते हैं, ये इंटेस्टाइन को ब्लॉक कर देते हैं, खाना अंदर जा नहीं पाता है और काफी ज्यादा पेट में दर्द होता है, बहुत ही ज्यादा तकलीफ आ, क्या होता है लोगों को हो सकता है। देन उसके बाद नीचे जाने से पहले यहाँ पे कुछ स्ट्रक्चर्स थे जो कि हमने पढ़ा नहीं था, तो देन यहाँ पे मैं बता दूं, ये वाला जो है ये क्या है, एट्रोबियस वर्मिकुलरिस, क्या है, एट्रो एंटेरो सॉरी एंट्रोबियस वर्मिकुलरिस है। ये ऑर्गेनिज्म भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये भी सेक्सुअली डायमॉर्फिज्म दिखाता है, यानी मेल और फीमेल आपको सेपरेटली दिख सकता है, आसानी से मालूम चल रहा है। देन उसके इसमें भी आपको सिमिलर वही सेम चीज मिलेगा, pharynx, nerve ring, excretory system and intestine हो गया, ये सभी चीज आपको क्या सेम मिलेगी। देन आपका क्या है, मेल में टेस्टिस एंड फीमेल में ओवेरीज, यूटरस, वुल्वा, एनस, है ना, ये कॉपुलेटरी कॉपुलेटरी स्पाइकल्स इसमें मौजूद होते हैं। एकदम क्या होता है डंक की तरह होता है ना, कांटे की तरह, ये जाके यहाँ पे जो ओपनिंग होती है, गोनोफोर्स होते हैं, वहां पे जाके अटैच होके स्पर्म्स रिलीज कर देता है। तो कुछ इसमें भी ज्यादा कुछ आपको ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा।
देन उसके बाद यहाँ पे एक और चीज है, यहाँ पे ये क्या है, ट्रिचुला स्पाइरलिस, क्या है, स्पाइरलिस, ट्रिचुला स्पाइरलिस जो आपका सेकंड वाला क्लास था एफएस मीडिया, तो ये इसमें आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वुल्वा क्या है, इवेजिना, यहाँ पे देख सकते हैं एम्ब्रियोज है, एम्ब्रियोज यहाँ पे मिल जाएगा। देन इसके बाद सिस्टम क्लोएका मैंने बता रखा था, जो एक क्या है सिमिलर डक्ट है आपका, क्या है जो एलिमेंट्री कैनाल एंड जो स्पर्म डक्ट है ये आपका यहाँ पे सेम जगह पे मिलेगा। यहाँ पे टेस्टिस वगैरह हो गए, और ये क्या है फीमेल वाला पार्ट है। तो देन उसके बाद एनस हो गया, ओवेरी हो गया, सेम आपको देखने को मिलेगा। देन ये देख रहे हैं आप ह्यूमन आइज, ये देख सकते हैं ह्यूमन आइज है, ये आई वॉर्म भी कहते हैं इसे, क्या है ट्रिचिला, क्या है ट्रिचिनेला जो है स्पाइरलस जो है आपके आईज तक पहुंच जाता है। ये देख सकते हैं कॉर्निया है, आई का कॉर्निया, यहाँ पे आप ये थ्रेड लाइक देख रहे हैं ना, तो ये क्या है हमारे आईज तक पहुंच जाता है, ये अंधा भी कर सकता है इंसान को, तो ये काफी ज्यादा डेंजरस ये वाला Round worm होता है। देन हम बात करें, ये लाइफ साइकिल है, लाइफ साइकिल, लाइफ साइकिल बाद में चलिए अभी मैं बता देता हूँ आपको। ये life cycle of Ascaris lumbricoides का है। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में किस तरीके से ये रहता है, किस तरीके से ये इंटर करता है होस्ट में, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे कहाँ से स्टार्ट करें तो यहाँ पे देख सकते हैं एडल्ट इनसाइड इन द ये स्मॉल इंटेस्टाइन में, यहाँ पे आपको क्या है स्मॉल इंटेस्टाइन में आपको एडल्ट मिल जाएंगे। देन वो क्या करते हैं एग ले करते हैं, है ना, और एग हमारे फाइसिस हो गया या स्टूल से हमारा क्या हो जाता है इजेक्ट हो जाता है, बाहर आ जाता है। देन उसके बाद ये फर्टाइल विथ वन सेल कुछ इस तरीके से ये हमारे मिट्टी में चला जाता है, अंडे में रहता है। देन उसके बाद वापस ये हमारे क्या है कंटामिनेटेड फूड के थ्रू इजेक्ट हो जाता है, इजेक्ट कह रहा हूँ सॉरी, इंजेस्ट हो जाता है। तो देन वो क्या है हमारे वापस से ये आंतों में पहुंच जाता है। यहाँ पे देखिए embryonated egg with two stages larva, ठीक है, दो स्टेजेस आपको लार्वा के मिल जाएंगे। देन ये इंटेस्टाइन में पहुंचने के बाद ये क्या है हमारे इंटेस्टाइन को क्या कर देता है, मैंने बता दिया था पेनेट्रेट कर देता है। क्या कर देता है गाइस, पेनेट्रेट कर देता है, या कहूँ ब्यूरो कर देता है, बोरो कर देता है, ठीक है, ब्यूरो कर देता है यानी छेद देता है। देन उसके बाद वो हमारे ब्लड स्ट्रीम में भी दाखिल हो जाता है, ब्लड स्ट्रीम में चला जाता है, ब्लड स्ट्रीम के थ्रू वो लंग्स में पहुंचता है, लंग्स में के बाद वो एल्वियोली से होते हुए फिर वापस से ट्रैकिया में पहुंच जाता है। तो कुछ इस तरीके से इसका क्या है लाइफ साइकिल चलता है एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स का, ठीक है। ये ह्यूमन में, ह्यूमन के इंटेस्टाइन में होने वाला आपका एक Round worm है। देन उसके बाद हम बात करेंगे एक और यहाँ पे Round worm है जिसको हम Hookworm भी कहते हैं। Hookworm इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके जो माउथ वाला रीजन है इसके पास हुक प्रेजेंट होता है। ये देखिए इंसाइक्लोस्टोमा ड्यूडेनल की बात कर रहे हैं, ये पैरासाइटिक पैरासाइट ऑफ मैन यानी ये क्या है इंसान के शरीर में आपको मिल जाएगा। Then the anterior end and curves dorsally in the form of a hook. यहाँ पे जो एंटीरियर एंड है यानी जो माउथ वाला पार्ट है उसमें जो आपके कर्व्स मौजूद होंगे डोर्सली होंगे, क्या होंगे डोर्सली होंगे ऊपर की तरफ। तो in the form of hook, क्या है ये हुक के फॉर्म में होंगे। By means of large plates in their mouth they lacerate. Lacerate का मतलब क्या होता है बताइए, तो ये लेसरेट का मतलब होता है गाइस वीक, एक तरीके से यहाँ मैं लिख देता हूँ वीक, है ना। लेसरेट का मतलब होता है वीक, कहने का मतलब है कि ये जो जैसे हमारे शरीर में दाखिल होता है तो वो क्या कर देता है, large place in their mouth, इनके माउथ में लार्ज प्लेट्स होता है, वो क्या कर देता है, एक तरीके से वीक कर देता है हमारे इंटेस्टाइनल मुकोसा को, जो लेयर होता है इंटेस्टाइनल लेयर, उसको क्या कर देता है, वीक कर देता है ह्यूमन के, और उसे होस्ट बना लेता है। And then pump blood into intestine, क्या करता है वो, आ, जो इंटेस्टाइन है उसके अंदर क्या करता है, ब्लड पंप करने लगता है। As a result which the host become anaemic, क्या है एक तरह एनेमिक यानी अनीमिया, क्या है, अनीमिया से ग्रसित हो जाता है, यानी काफी ज्यादा ब्लड लॉस हो जाता है ह्यूमन को, ब्लड लॉस हो जाता है, क्योंकि वो क्या कर देता है एक तरीके से आ, जो हमारा आंत होता है या फिर मैं बोलूँ उसको एक तरीके से ना बेकार कर देता है, है ना। मैंने अभी बताया क्या कर देता है, लैसरेट कर देता है, कमजोर कर देता है। एंड देन उसमें से जो ब्लड है वो हमारे आंतों में आने लगता है, एंड देन वो आंतों से ज्यादा लॉस हो जाता है जब ब्लड का, तो देन क्या है ह्यूमन बीइंग आपका एनेमिक भी हो सकता है या फिर अनीमिया भी हो सकता है उसमें। बात करें एग्स जो है वो pass out through faeces and juvenile hatch out in the soil, क्या है वो पास आउट हो जाता है, वो निकल जाता है किसके थ्रू, फाइसिस के थ्रू, यानी वेस्ट मेटल के थ्रू, वेस्ट मेटल यहाँ लिख दे रहा हूँ, वेस्ट मेटल के थ्रू बाहर आ जाता है। देन उसमें जो जुवेनाइल होता है उसमें हैच आउट यानी बाहर आके वो क्या है सॉइल में मिल जाता है। उसके बाद क्या है, they burrow through the skin to blood, क्या है कि उसके अंदर क्या है हुक होता है, मैंने अभी अभी बताया क्या होता है, हुक प्रेजेंट होता है इसके अंदर। तो जब आदमी कभी भी पहले के समय में क्या है कि लोग है बाहर जाके अपना क्या कहते हैं एक्सक्रीट करते थे, ठीक है, एक्सक्रीट क्या करते थे, बाहर एक्सक्रीट करते थे, जिसके थ्रू वो क्या है आपके सॉइल में उसके एग्स हो गए, लार्वास जो हो गए वो मिल जाते थे, क्योंकि उसके अंदर क्या है हुक प्रेजेंट होता था। अगर कोई व्यक्ति अगर वो खाली पाँव अगर वो खेत वगैरह में अगर चला जाता था तो देन वो क्या है हुक क्या करता था, Hookworm उसके स्किन को पेनेट्रेट कर देता था। एक बार अटैच हो जाए तो कुछ इस तरीके से अटैच होने के बाद वो इस तरीके से उसके ब्लड स्ट्रीम तक में दाखिल हो जाता है। तो वो क्या है ब्लड में जाने के बाद वो लंग्स तक पहुंच जाता है, अल्टीमेटली इंटेस्टाइन तक भी फिर वापस पहुंच जाता है एज इन एस्केरिस, ठीक है, जैसा कि आपने एस्केरिस में देखा था, है ना, कि एस्केरिस किस तरीके से हमारे लंग एंड देन वापस से फिर इंटेस्टाइन में किस तरीके से पहुंच जाता है। तो कुछ इस तरीके से आपका Hookworm में भी देखने को मिलता है। बात करें example include the pin worm, pin worm भी आपका होता है जिसको हम क्या कहते हैं एंट्रीबियस क्या है वर्नी वर्मी वर्मिनक्लूरस, ठीक है, ये भी मैंने अभी आपको पिक्चर में दिखाया था ना। तो the Tricha worm and Trichinella spiralis, ये भी मैंने आपको दिखाया था। ये क्या है ब्रुगिया मलाई, ब्रुगिया मलाई जो होता है living in the lymphatic system, ये क्या है हमारे जो लिम्फेटिक सिस्टम है यानी लिवर हो गया, इसके अंदर क्या है ये हमारे रहता है और एक तरीके से ऑब्स्ट्रक्शन पैदा करता है। ऑब्स्ट्रक्शन यानी एक तरीके का बाधा, है ना, बाधा कह सकते हैं।
तो ऑब्स्ट्रक्शन पैदा करता है एंड इन्फ्लेमेशन। इन्फ्लेमेशन कहने का मतलब है कि एक तरीके से उस जगह पे आपको क्या हो सकती है, जलन हो सकती है, है ना। तो काफी सारी क्या है प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है ये। देन उसके बाद फीमेल्स की बात करें तो फीमेल्स जो इसमें होती हैं फलेरियल वॉर्म, है ना, फलेरियल वॉर्म कहते हैं, release small microfilarial into the blood and lymphatic system. ये क्या है, काफी सारे जो माइक्रो क्या है माइक्रोफिलेरिया है, माइक्रोफिलेरिया वो हमारे ब्लड के अंदर रिलीज कर देती है, जिससे क्या होता है हमारा लिम्फेटिक सिस्टम एकदम स्वेलो स्वेलो हो जाता है ना, एकदम फूल जाता है। जैसे कि ये किसके किसके थ्रू हमारे बॉडी में एंटर करता है, तो ये देखिए क्या है, ये मॉस्क्यूटो होता है, मॉस्क्यूटो मॉस्क्यूटो जब हमें क्या होता है काटता है, उसके अंदर ये प्रेजेंट होता है, इसमें जो आपके फलेरियल वॉर्म्स होते हैं वो प्रेजेंट होता है। Mosquito they undergo development into infective stage. जैसे ही क्या है मॉस्क्यूटो इन्फेक्टिव इन्फेक्टिव स्टेज में पहुंच जाता है अपने डेवलपमेंट में, they escape mosquito they escape mosquito and enter the another human host through the mosquito bite. क्या है, मॉस्किटो बाइट से वो एक ह्यूमन से दूसरे ह्यूमन के अंदर एंटर कर जाता है। देखा होगा आपने आ, क्या हो जाता है, ह्यूमन का जो पैर हो जाता है काफी ज्यादा बड़ा हो जाता है ना, स्वेलो हो जाता है, उसमें लिम्स भर जाते हैं। क्या है, स्वेलो नहीं, ये क्या कह रहा हूं मैं, लिम्फ भर जाते हैं ना, लिम्स भर जाते हैं, जिससे कि वो बहुत ही ज्यादा आपको बिग पाव, इसको एलिफेंथेसिस भी कहते हैं, एलिफेंथेसिस भी कहते हैं, जिसके थ्रू क्या होता है बहुत ज्यादा पैर मोटा हो जाता है। देन उसके बाद हम बात करेंगे life cycle of Ascaris lumbricoides. यहाँ पे मैंने पिक्चर भी दिखाया था आपको। तो यहाँ पे हम बात करें एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स जो कि आपके ह्यूमन के इंटेस्टाइन में पाया जाता है। तो एस्केरिस जो आपके क्या है commonly known as round worm कहलाते हैं। Inhabiting the humans small intestine क्या है, हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन होते हैं उसके अंदर पहुंच जाते हैं। देन उसके बाद मोर कॉमनली इन्फेस्ट चिल्ड्रन, जो छोटे बच्चे होते हैं आपके जैसे कि पाँच साल से दस साल के बीच में जो छोटे बच्चे होते हैं उसके अंदर क्या है काफी ज्यादा ये कॉमन होता है, है ना। ये Round worm जो है आपका कॉमनली छोटे बच्चों में इन्फेस्ट किन्हें संक्रमित करता है या इन्फेस्ट करता है तो चिल्ड्रंस को, ठीक है, छोटे बच्चे हैं उनको ज्यादा करता है, ठीक है। उनको एल्बेंडाजोल जैसी दवाई जो होती है वो भी खिलाया जाता है इन Round worm को किल करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे इस ड्रग का भी नाम मैंने लिख दिया है। देन उसके बाद क्या है, this endoparasitic completes its life cycle without intermediate host. क्या है, इनको किसी भी इंटरमीडिएट होस्ट की जरूरत नहीं पड़ती और वो अपने लाइफ साइकिल को एंडोपैरासाइटिक मैंने बता रखा है, एंडोपैरासाइटिक यानी जो क्या है आ, किसी ऑर्गेनिज्म के बॉडी के अंदर सर्वाइव करता है वो आपके एंडोपैरासाइटिक होते हैं, यानी ये स्मॉल इंटेस्टाइन में रहता है ना, तो इसलिए ये क्या है एंडोपैरासाइटिक है। तो ये अपना किसी भी दूसरे होस्ट में गए बिना ही ये अपने एक ही होस्ट में क्या है अपने लाइफ साइकिल को पूरा कर लेता है। एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स की बात करें तो ये लाइट येलो टू आपका लाइट पिंक कलर में होता है। देन बात करें बॉडी इसका इलोंगेटेड होता है, सिलेंड्रिकल होता है and pointed at both end. क्या है आपका टेपर्ड होता है, टेपर्ड मीनिंग इस तरीके से, इस तरीके से ये टैपर्ड हो जाता है, ये देख रहे होंगे दोनों एंड से, चाहे पोस्टीरियर एंड हो चाहे एंटीरियर एंड हो, कुछ इस तरीके से, है ना। ये इस तरीके से पतला हो जाता है, इसका जो पीछे पूंछ, पूंछ जिसे कहते हैं टेल टाइप हो जाता है ना, तो कुछ इस तरीके से इसका हो जाता है। तो इसको हम कहेंगे पॉइंटेड रहेगा एट बोथ एंड, दोनों एंड, चाहे वो आपका एंटीरियर एंड हो चाहे आपका पोस्टीरियर एंड हो। देन उसके बाद हम बात करें फीमेल की, तो फीमेल लगभग लगभग 20 टू 40 सेंटीमीटर उनका लेंथ होता है। देन मेल की बात करें तो ये 15 टू 30, मैंने बता रखा है कि मेल का इसमें साइज क्या होता है, छोटा होता है, तो इसमें देखिए इतना लेंथ होता है। देन उसके बाद हम माउथ की बात करें जो situated at the anterior, anterior वाला जो पार्ट होता है यहाँ पे आपको क्या है, माउथ मिल जाएगा। देन उसके बाद हम बात करें गार्डेड बाय थ्री लिप्स, क्या है यहाँ पे थ्री लिप्स मिलेंगे, यानी लिप लाइक स्ट्रक्चर मिलेगा कुछ इस तरीके का, तो ये थ्री लिप्स इसमें प्रेजेंट होते हैं। देन उसके बाद एलिमेंट्री कैनाल की बात करें एस्केरिस की, तो consist of foregut, midgut, hindgut, ठीक है। तो यहाँ पे इसको एलिमेंट्री कैनाल को थ्री पार्ट में बांटा गया है, फॉरगट सबसे ऊपर वाला, मिडगट ये वाला, एंड देन उसके बाद जो सबसे लास्ट वाला जो है आपका हिंडगट है। तो कुछ इस तरीके से एलिमेंट्री कैनाल को थ्री पार्ट में डिवाइड किया है, याद रखिएगा। देन उसके बाद ये पैरासाइट जो है आ, हमारे रेस्पिरे-, रेस्पायरेट कैसे करते हैं, क्योंकि ये इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं, इंटेस्टाइन में ऑक्सीजन नहीं होता आपका, तो वो क्या करते हैं, एनारोबिक रेस्पिरेशन, क्या कह रहा हूं मैं, एनारोबिक रेस्पिरेशन करते हैं, एरोबिक रेस्पिरेशन, एनारोबिक रेस्पिरेशन आप समझते ही हैं क्या, जब एक्स, विदाउट ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रेस्पिरेशन ना हो तो वो एनारोबिक रेस्पिरेशन कहलाता है। तो ये एनारोबिकली रेस्पिरेट करते हैं। देन उसके बाद हम पॉपुलेशन की बात करें तो ये एस्केरिस किस तरीके से takes place in the intestine of the human, ठीक है। तो वो आ, अपनी पॉपुलेशन को इंटेस्टाइन के अंदर ही इंक्रीज करते हैं, बढ़ाते हैं। कहने का मतलब है एग वगैरह फर्टिलाइज होना या रिलीज करना, वो सारा का सारा ह्यूमन के इंटेस्टाइन में ही होता है। Fertilise ovum undergoes maturation division and is released in the intestine. क्या होता है, जब आपका ओवम क्या होता है फर्टिलाइज हो जाता है, देन उसके बाद वो मैच्योर होने के बाद उसमें जब डिवीजन स्टार्ट होता है वो रिलीज हो जाता है किसमें, इंटेस्टाइन में, होस्ट के इंटेस्टाइन में। देन उसके बाद where they passes out with the faeces, फिर वही मैंने बताया फाइसेस यानी वेस्ट मेटल के थ्रू वो बाहर भी आ जाता है। अंडर फेवरेबल कंडीशन, जब उसे फेवरेबल कंडीशन मिलता है, ये मैंने बता रखा है कि एग के ऊपर काइटिनस लेयर पाया जाता है जिससे वो एग प्रोटेक्ट रख सके खुद को, अपने आप को। और ये भी मैं बता दूं आपको कि ये ट्वेंटी ईयर्स तक ये सर्वाइव कर सकते हैं, इनका जो एग होता है ट्वेंटी ईयर्स तक सर्वाइव कर सकते हैं, है ना। तो काफी लंबे समय तक ये आपको टेरेस्ट्रियल फॉर्म में मिल जाएंगे। देन उसके बाद हम बात करते हैं, हाँ फेवरेबल कंडीशन की बात करते हैं हम, जो इसके एग हैं वो डेवलप कर लेते हैं किसे, रैब, आ, क्या है ये, रैबडॉइड लार्वा है। तो ये रैबडॉइड लार्वा जो है एक तरीके से एन इन्फेक्टिव स्टेज कहलाता है। This reaches the intestine of human by ingestion. क्या है कि ह्यूमन जब इंजेस्ट करता है कंटेमिनेटेड फूड और वाटर को, तो वो हमारे बॉडी के अंदर चला जाता है। एग सेल जो है वो डिसॉल्व हो जाता है। जुवेनाइल हैच आउट, उसमें से जो जुवेनाइल है जो आपका एक तरीके से आ, जो एक तरीके से बच्चा है वो एक तरीके से वो क्या हो जाता है, अंडे से बाहर आ जाता है। देन उसके बाद वो कंटामिनेटेड फूड के थ्रू इंजेस्ट कर जाता है। देन ये जो जुवेनाइल पेनेट्रेट कैसे करता है, तो वो इंटेस्टाइन को क्या कर देता है, पेनेट्रेट करके हमारे हेपेटिक पोर्टल सिस्टम में दाखिल हो जाता है। यानी क्या है, they reach to the liver, यानी ये लीवर तक हमारे पहुंच जाता है, लिम्फेटिक सिस्टम तक पहुंच जाता है, हार्ट हो गया, फाइनली ये क्या है, लंग्स तक पहुंचने के बाद they develop into third larval stages, यानी इसमें कई सारे लार्वल स्टेजेस देखने को मिलते हैं। ये उसके बाद जैसे ही जब आपका लंग्स तक पहुंच जाता है तो वो थर्ड लार्वल स्टेजेस में आ जाता है। That is followed by the fourth larval stages, फिर उसके बाद आपका फोर्थ लार्वल स्टेजेस होता है। फोर्थ लार्वल स्टेजेस में क्या है, get to the pharynx through the trachea, trachea के थ्रू यहाँ पे आपने देखा होगा एक विंड पाइप होता है और एक आपका फूड पाइप होता है। जब आप ह्यूमन ह्यूमन का एलिमेंट्री कैनाल जब स्टडी करोगे तो कुछ इस तरीके से आपको विंड पाइप अलग मिलेगा, ठीक है, और एक क्या है आपका फूड पाइप होगा, है ना। तो ये क्या है, विंड पाइप के ट्रेकिया के थ्रू फिर वापस ये क्या आ जाता है हमारे फूड पाइप में, इंटेस्टाइन में। कुछ इस तरीके से इनका लाइफ साइकिल चलता रहता है। तो ये कुछ इस तरीके से हमारा जो चौथा लार्वल स्टेजेस है कुछ इस तरीके से फ्राइनेक्स में ट्रैकिया के थ्रू आ जाता है। Then get to attain adult, एक बार जब एडल्ट को स्टेज को अटेन कर लेता है, average life span of Ascaris nine to twelve months in humans. क्या है, जो एवरेज लाइफ होता है, लाइफ स्पैन होता है एस्केरिस के अंदर, वो नौ से लेके बारह मंथ का होता है ह्यूमन के अंदर, ठीक है। ये चीज मैंने अभी आपको दिखा दिया था, लार्वल साइकिल मैंने आपको दिखा दिया था। देन उसके बाद जो हमारा लास्ट टॉपिक होने वाला है, ये देखिए parasitic adaptation in Ascaris lumbricoides. तो जो पैरासाइटिक एडेप्टेशन है, यानी किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर, किसी होस्ट के अंदर जाने के बाद वो खुद को किस तरीके से उस सर्वाइवल कंडीशन में ढालने के लिए खुद को एडेप्ट करता है, तो उसको, उसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। तो देखिए क्या है, the survival of parasite in the body of host depends upon the ability to क्या है, adapt to surrounding environment at the site of infection, that is micro environment. यानी जो सर्वाइवल कंडीशन होता है पैरासाइट के लिए, वो क्या होता है, उसके बॉडी के अंदर होता है, होस्ट की बॉडी के अंदर। वो किस पे डिपेंड करता है, तो वो डिपेंड करता है उसकी जो एबिलिटी है, जो उस सराउंडिंग में खुद को एडप्ट कर सके, उन इन्फेक्शियस साइट पे अपने आप को एडप्ट कर सके, वहां पे इन्फेक्शन फैला सके, तो वो देखिए उस साइट को हम क्या कहते हैं, माइक्रो एनवायरनमेंट कहते हैं। उसके लिए एक छोटा सा एनवायरनमेंट हुआ ना, तो उसे हम माइक्रो एनवायरनमेंट कहते हैं। Certain morphological, anatomical and physiological changes occur in the parasite to adapt this micro environment and because of these the parasite survive in the host. क्या है कि जो इसमें मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस हैं, एनाटॉमिकल चेंजेस है, है ना, उसके क्या है बाहरी स्ट्रक्चर में एंड देन क्या है इंटरनल स्ट्रक्चर में या फिजियोलॉजिकल चेंजेस है आ, उसमें होता है। देन उसके बाद क्या है वो पैरासाइट खुद को उस माइक्रो एनवायरनमेंट के लिए अडॉप्ट कर लेता है। बिकॉज ऑफ दिस, मैंने बताया कि ये क्या है, यही सारी चेंजेस के कारण ही वो क्या है, वो पैरासाइट क्या है होस्ट के अंदर सर्वाइव कर पाता है। ये चेंजेस जो है एक तरीके से फैसिलिटेट करते हैं पैरासाइट को to adapt the parasitic mode of life, यानी एक तरीके से वो जब तक बाहर था वो अलग एनवायरनमेंट में था, लेकिन जब वो जैसे ही अंदर वाले एनवायरनमेंट में गया तो वो खुद को अपने दूसरे एनवायरनमेंट में पैरासाइटिक मोड ऑफ लाइफ में ढालने की कोशिश करने लग जाता है। In the life और in the host itself is called parasitic adaptation. तो यही जो आपका जो प्रोसेस होता है पूरा का पूरा वो क्या कहलाता है गाइस, पैरासाइटिक एडप्टेशन कहलाता है। तो हम डिफरेंट डिफरेंट पैरासाइटिक एडप्टेशन को पढ़ेंगे यहाँ पे। तो देन देखिए क्या है, different parasitic adaptations are follows. तो देखिए क्या है, पहला वाला जो है इसका जो बॉडी शेप होता है, साइज हो गया पैरासाइट का, वो डिपेंड करता है किस पे, जो स्पेस उसके आसपास अवेलेबल है, यानी जो इन्फेक्शन वाला जो साइट है वहाँ पे आपका कितना स्पेस है कितना नहीं, उसी के अकॉर्डिंग क्या होता है उनका बॉडी का जो साइज है, एस्केरिस का जो साइज है वो इलोंगेट होता है या सिलेंड्रिकल या फिर टेपर्ड होना है, बोथ एंड वो उसी पे डिपेंड करता है। तो happen to important adaptation to moving in small narrow space, है ना, क्योंकि भाई जिस स्मॉल इंटेस्टाइन की बात करें तो स्मॉल इंटेस्टाइन में बहुत ही ज्यादा नैरो स्पेस होता है, अगर उसके अंदर उसको मूवमेंट करना है, अंदर जाना है, तो देन उसके लिए उसको क्या करना होगा, खुद के बॉडी को में भी चेंजेस लाने पड़ेंगे ना। तो कुछ इस तरीके से उसमें सबसे पहले पैरासाइटिक एडेप्टेशन में अपने बॉडी शेप साइज में वो चेंजेस लाता है, ठीक है। देन उसके बाद हम बात करें लोकोमोटरी स्ट्रक्चर की, जिसके थ्रू वो जो स्ट्रक्चर है जिससे वो लोकोमोशन कर पाता है, तो almost absent in the parasitic form, यानी पैरासाइटिक फॉर्म में ये क्या होता है, एब्सेंट होता है लोकोमोशन वाला, and they need not to move in search of food. क्या है कि उसे मूवमेंट uh, करने की जरूरत ही नहीं पड़ती कि उसे फूड को सर्च करें, क्योंकि हम जो, जो खाएँगे वो इंटेस्टाइन में ऑटोमेटिकली हमारे आ जाएगा, है ना, तो उसको सिंपली uh, क्या है मूवमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए वो क्या है उसके अंदर लोकोमोटरी स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। देन उसके बाद हम थर्ड uh, क्या है केस की बात करेंगे, पैरासाइटिक एडेप्टेशन की बात करेंगे। If a parasitic in the body occur without attaching in to the surrounding tissue, क्या है कि कोई पैरासाइट है वो हमारे बॉडी के अंदर अकोर होता है without attaching to the surrounding tissue, यानी जो आसपास बगल में जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसके टिश्यू में बिना अटैच हुए अगर वो रहता है, it gets carried away to non specific side and exterior of the body. क्या है, it gets carry carried away to form non specific side, मतलब उसको कोई स्पेसिफिक साइट नहीं चाहिए होती, the to the exterior to the environment, exterior of the body, है ना, जैसे कि बॉडी के बाहर में प्रेजेंट होता है उसको उस तरह का स्पेसिफिक नॉन स्पेसिफिक साइट की जरूरत नहीं होती। In which case survival is not possible, मान लीजिए कि उसके अंदर सर्वाइवल पॉसिबल नहीं हो पाता है, therefore to remain it specific site of infection they attach to the surrounding tissue, ठीक है। अगर मान लीजिए क्या है कि बिना अटैच हुए अगर वो सर्वाइवल कंडीशन पॉसिबल नहीं हो पाता है तो देन वो क्या है जाके वो सराउंडिंग से जाके अटैच हो जाता है, है ना, टिश्यू से अटैच हो जाता है, यही चीज बता रहा था यहाँ पे। तो एक स्पेसिफिक साइट वो अख्तियार कर लेता है एक तरीके से in the intestine. For this Ascaris has a mouth bound to three lips, उसमें थ्री लिप्स प्रेजेंट होते हैं। It has to be attach to the membrane and the host intestine. ठीक है, उसके अंदर टीथ्स वगैरह भी होते हैं, ये मैंने अभी दिखाया था आपको। तो वो जाके क्या हो जाते हैं, वो थ्री लिप्स क्या करते हैं, हेल्प करते हैं कि वो अटैच कर सके मेम्ब्रेन में किसके, तो होस्ट के इंटेस्टाइन में। देन उसके बाद हमारा चौथा पॉइंट आता है to protect itself from harmful effects of digestive enzymes of the host. मैंने बताया है कि आपके जो हमारे एलिमेंट्री कैनाल में कई सारे डाइजेस्टिव जूस हो गए, कई सारे एंजाइम्स हो गए, इन सब का रिलीज टाइम टू टाइम क्या होता है, होता रहता है। ठीक है, जिससे क्या है कि ये जो आपके ऑर्गेनिज्म है Round worm से, इनको क्या होता है, इन चीजों से खतरा होता है। तो कुछ हार्मफुल इफेक्ट्स हो सकते हैं जो कि इससे प्रोटेक्ट करना होता है। Cuticle layer भी पाए जाते हैं, ये भी मैंने बता रखा है जो प्रोटेक्ट करते हैं। तो देखिए क्या है, यहाँ पे लिखा है कि पैरासाइट बॉडी के सरफेस पे क्या है, क्यूटिकल होता है, वो Cuticle layer से कवर्ड होता है, नॉन लिविंग लेयर होता है, ये मैंने बता रखा है। तो ये क्या करता है, डाइजेस्टिव एंजाइम हो गया या फिर डाइजेस्टिव जूस हो गया, इन सब चीजों से क्या करता है, प्रोटेक्ट करके रखता है, सर्वाइव कर पाता है, सर्वाइवल कंडीशन बना पड़ता है। देन उसके बाद क्या है, फिजियोलॉजिकल स्टडीज की बात करें तो डेमोन्स्ट्रेट द एस्केरिस क्या है, सेक्रेट एंजाइम्स इनहिबिटर। क्या है कि खुद को एंजाइम्स से बचाने के लिए वो एंजाइम्स इनहिबिटर भी प्रोड्यूस करती है, जो कि क्या है, प्रोवाइड कराता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है उस वॉर्म को कि वो होस्ट के डाइजेस्टिव एंजाइम से बच सके। ठीक है, तो कुछ इस तरीके का इनमें प्रोसेस होता है, याद रखिएगा। खुद को बचाने के लिए वो क्या है, एंजाइम इनहिबिटर क्या करते हैं, सेक्रेट करते हैं, जिससे कि वो अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट कर पाते हैं। ठीक है, किसके, किससे, तो डाइजेस्ट होस्ट के जो डाइजेस्टिव एंजाइम है उससे प्रोटेक्ट कर पाते हैं। देन उसके बाद हमारा पांचवा पॉइंट आता है, एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड जो है आपका फैकल्टिव एनारोब्स भी होता है, यानी आपका क्या है, आ, वो एनारोब्स भी बन के रह सकता है, यानी बिना ऑक्सीजन के भी वो सर्वाइव कर पा, पा सकता है। As the availability of oxygen is very less और no oxygen is available for them, यानी आप ऐसा समझ सकते हैं कि जो अवेलेबिलिटी होती है ऑक्सीजन की वो क्या हो सकती है कि जब वो इंटेस्टाइन में होती है तो वो बहुत कम होती है और नहीं भी होती है, तो देन वो क्या बन जाते हैं, एनारोब्स बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं, एनारोब्स बन जाते हैं। They can carry on aerobic respira-, respiration if oxygen is available and anaerobic respiration in the absence of oxygen. ठीक है, याद रखिएगा, जब उसे ऑक्सीजन का प्रेजेंस मिलता है तो देन वो एरोबिक बन जाते हैं, देन उसे जब ऑक्सीजन नहीं मिलता, अवेलेबिलिटी नहीं होती ऑक्सीजन की, तो वो एनारोबिक रेस्पिरेशन करने लगते हैं, याद रखिएगा। देन उसके बाद छठा जो आपका पॉइंट है, रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल की बात करें पैरासाइट की, इस पैरासाइट की, तो वो बहुत ही ज्यादा हाई होता है, क्योंकि मैं आपको बताता चलूं कि ये जो, जब हमारे एलिमेंट्री कैनाल में दाखिल होता है तो काफी ज्यादा इनको क्या है, हार्श कंडीशन, हार्म कंडीशन से गुजरना पड़ता है, जिसमें क्या है कि काफी सारे एग्स क्या हो सकते हैं, डिस्ट्रॉय हो भी जाते हैं। तो उससे प्रोटेक्ट करने के लिए क्या है, ये सिंगल फीमेल जो है इसमें एस्केरिस में वो लगभग लगभग टू लाख एग्स प्रोड्यूस कर सकती है एक डे में। ठीक है, क्योंकि उन्हें क्या है, अपने जनरेशन को जीवित रखना है, तो उसके लिए क्या है, रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल को इंक्रीज करना होता है ना, तो इसलिए वो उनके एग्स का अमाउंट क्या है किसी भी दूसरे ऑर्गेनिज्म से ज्यादा होता है, काफी ज्यादा इसमें एग्स प्रोड्यूस करते हैं ये। विच एग्जिस्ट exit the body of the host of with the faeces ठीक है? वही सिम, से, क्या है? सिंपली वो फाइसिस के थ्रू एग्जिट कर जाते हैं हमारी बॉडी से। देन उसके बाद spite of numerous risk during development उसके डेवलपमेंटल स्टेज में काफ़ी सारे क्या है न्यूमरस रिस्क देखने को मिलते हैं है ना? मैंने बता रखा है कि जो आपके डाइजेस्टिव एंजाइम हो गए काफ़ी सारे आ, आ, ऐसे कंडीशन हो गए जिसमें वो क्या है डिस्ट्रॉय भी हो सकते हैं तो काफ़ी ज़्यादा रिस्क का सामना करना पड़ता है। High reproductive potential ensure to continuous continuation of the parasitic race जो पैरासाइटिक रेस उनके बीच में चल रहा है वो हाई रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल के कारण ही इंश्योर किया जा पाता है है ना? कि ज़्यादा एग होंगे तो ज़्यादा से कुछ कम से कम दो लाख है तो कम से कम एक लाख या फिर पचास हज़ार अंडे तो जीवित रह पाएँगे, इसलिए इसमें क्या है एग का अमाउंट ज़्यादा होता है। A large production of eggs is an adaptation of parasitic mode of life. इसमें जो लार्ज प्रोडक्शन होता है एग का, है तो इस तरीके से वो क्या है, एक तरीके से एडेप्टेशन होता है ना पैरासाइटिक मोड ऑफ़ लाइफ में large number of production of egg is an adaptation to parasitic mode of life ठीक है। जो पैरासाइटिक मोड ऑफ़ लाइफ है उसमें लार्ज नंबर ऑफ़ जो एग का प्रोडक्शन होता है उनको एक तरीके से एडेप्टेशन प्रोवाइड करता है है ना, ताकि वो अपनी आ, अपने जनरेशन को आगे तक बढ़ा सके या फिर जीवित रह सके, है ना। देन उसके बाद सातवां जो आपका पॉइंट होने वाला है ये क्या है, द डेवलपिंग एग्स की बात करें तो वो रेजिस्टेंट होता है टू एडवर्स एनवायरमेंटल कंडीशन। उसके अंदर काइटिनोस लेयर पाया जाता है, मैंने बता रखा है काइटिनोस लेयर पाया जाता है जो कि क्या है एडवर्स एनवायरमेंटल कंडीशन से प्रोटेक्ट करता है। May remain viable in soil twenty years, ये भी मैंने बताया था कि लगभग लगभग ये बीस साल तक क्या है मिट्टी में क्या है जीवित रह सकता है, ठीक है, वाइबल रह सकता है। देन उसके बाद हम बात करें it is also adaptation to parasitic mode of life. ये क्या है, it is also adaptation to parasitic mode of life, वो एडप्ट कर लेता है जो भी वो पैरासाइटिक मोड ऑफ लाइफ जैसे हमारे इंटेस्टाइन में जाता है ना तो उसको अपने सेफ साइज में चेंजेस करना पड़ता है, तो वो वो अडप्ट भी कर लेता है पैरासाइटिक मोड ऑफ लाइफ में। देन उसके बाद आठवां पॉइंट है according to physiological studies Ascaris secrete enzyme inhibitor, ये भी एक ही पॉइंट को बार बार यहाँ पे डाल रखा है, ठीक है। एंजाइम इनहिबिटर क्या होता है, रिलीज करता है बाहरी एनवायरनमेंट से बचाने के लिए, which provide protection to round worm from the host digestive enzyme, ठीक है, होस्ट का जो डाइजेस्टिव एंजाइम है उससे प्रोटेक्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। देन उसके बाद जो आखिरी पॉइंट है हमारा, due to presence of parasite, क्या है कि जो पैरासाइट का जो प्रेजेंस होता है, the host immunological system gets activated producing antibodies to eliminate parasites. क्या होता है कि जैसे कि हमारे अंदर कोई भी आपका क्या है फॉरेन, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फॉरेन एलिमेंट, या मैं बोलूँ फॉरेन बॉडी अगर हमारे बॉडी के अंदर चली जाती है, एंटर कर जाती है, तो हमारा जो इम्यूनोलॉजिकल सिस्टम है वो क्या हो जाता है, एक्टिवेट हो जाता है। क्या हो जाता है, एक्टिवेट।
ठीक है, उनको क्या है फॉरेन एलिमेंट को क्या करना है, किल करना होता है, किल करना होता है, खत्म करना होता है। तो वो क्या है एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर देते हैं जिससे कि एलिमिनेट कर सके इन पैरासाइट्स को। ठीक है, जब हमारे ब्लड्स में चले जाते हैं तो हमारे क्या है एंटीबॉडीज एक्टिव हो जाती हैं। देन उसके बाद क्या होता है, पैरासाइट क्या करती हैं, पैरासाइट उसके खिलाफ अपना एक्शन लेती है। किस तरीके से, आ, वो क्या करती है, इल्यूड कर एक तरीके से ढाल लेती है, है ना। एंटीबॉडीज क्या होती है generally by process of a molecular mimicry. Antibodies क्या होता है, मॉलिक्यूलर मिमिक्री कर लेता है, जो सामने वाला जो ऑर्गेनिज्म होता है उसकी क्या कर लेता है, मिमिक्री करना स्टार्ट कर देता है, उसके जैसा बन जाता है। तो देखो क्या होता है, in which the parasite are covered by molecules. Parasite क्या करता है, अपने आप को वही सिमिलर मॉलिक्यूल से, अ, क्या होता है, जो होस्ट के अंदर जो प्रेजेंट होता है मॉलिक्यूल, वही सिमिलर मॉलिक्यूल से अपने आप को कवर कर लेता है, जिससे कि क्या है, ये जो एंटीबॉडीज होते हैं, these are considered by the host antibodies as its cell molecules and antibodies fail to counteract. ठीक है, क्या होता है कि जो होस्ट के एंटीबॉडीज होते हैं, क्योंकि वो आपको वो जो बॉडी में जो पाए जाने वाले मॉलिक्यूल्स होते हैं बिल्कुल सिमिलर उसी कवर से ढक लेता है, तो जिससे कि एंटीबॉडीज उससे पहचान नहीं पाते, आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं, तो वो क्या हो जाते हैं, एंटीबॉडीज फेल हो जाते हैं उनको काउंटर करने में। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से आपका चैप्टर था पूरा का पूरा life cycle of Ascaris lumbricoides और पैरासाइटिक एडेप्टेशन जो था पूरा का पूरा हमने डिस्कस कर लिया। देन उसके बाद आपका एस ए क्यू आता है, यानी सेल्फ असाइनमेंट क्वेश्चंस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेल्फ असाइनमेंट क्वेश्चन में आपका पहला फिल इन द ब्लैंक्स में क्या कह रहा है, तो the dash of nematode is a characteristic of group. ठीक है, तो ये जो नेमाटोड ग्रुप है इसके अंदर कौन सा आपका जो, अ, कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, इसमें आपका एपिडर्मिस दे रखा है, दूसरा क्यूटिकल है, तो इसमें आपका क्या होगा, क्यूटिकल, क्यूटिकल आपका क्या है, इसमें पिकुलर क्या है, कैरेक्टरिस्टिक है। ठीक है, आपको इसमें देखने को मिलता है जो कि आउटर एनवायरनमेंट से प्रोटेक्ट करता है। देन उसके बाद हम बात करें Hookworm एनसाइक्लोस्टोमा ड्यूडेनेट की बात करें तो ये पैरासाइटिक, अ, किस में होता है, पैरासाइट किस में प्रेजेंट होता है, कैट में होता है कि ह्यूमंस में होता है, ये भी आपका क्या है, ह्यूमंस में होता है। ठीक है, ह्यूमन के स्किन को क्या कर देता है, पेनिट्रेट कर देता है। देन उसके बाद हम बात करें तीसरा वाला जो आपका है, ये dash of the filarial worm release from small micro filaria into blood and lymphatic system. Lymphatic system में कौन सा मेल, आ, क्या है, मेल वाला मॉस्किटो या फीमेल वाला, ठीक है, तो इसमें बताना है, सॉरी मेल वॉर्म या फिर फीमेल वॉर्म क्या करती है, इजेक्ट करती है, बताइए। तो इसमें आपका आंसर होगा फीमेल, ठीक है, क्योंकि एग रिलीज आपकी फीमेल ही करती है इसमें, है ना। तो देन उसके बाद एस्केरिस मेगलोसेफला जो है आपका is found in the intestinal, intestine of goat या फिर हॉर्स, किसमें पाया जाता है, हॉर्स में पाया जाता है कि गॉट में पाया जाता है, तो सिंपली इसकी क्या है, मेगलोसेफला आपका हॉर्स में पाया जाता है। देन उसके बाद एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स जो है लीव एज ऑब्लिगेटिव या फैकल्टेटिव, कौन सा आएगा, anaerobe as the availability of क्या है, ऑक्सीजन इज वेरी लेस। क्या होता है जब ऑक्सीजन की कमी होती है तो वो किस तरीके से रह पाता है, तो ये फैकल्टेटिव होगा। ठीक है, यहाँ पे आप फैकल्टेटिव लगा लीजिएगा। देन इसके बाद ऐसे क्यों ये आपका कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद आपका यहाँ पे कुछ टर्मिनल क्वेश्चंस भी हैं, तो टर्मिनल क्वेश्चंस को आप देख सकते हैं, डिस्कस करना है। इसमें कुछ सैलेंट फीचर्स हैं नेमाटोड्स के, जो कि आपको यहाँ पे कॉपी में आपको करने हैं, ठीक है। उसके अंदर जो टफ क्यूटिकल्स पाई जाती है, ये आपका मेन फीचर हो गया। देन उसके बाद ये ट्रिप्लोब्लास्टिक विथ स्यूडोसिल इसके अंदर होता है आपका, ठीक है, स्यूडोसिल प्रेजेंट होता है ना। देन उसके बाद आपका बॉडी कैविटी, हाँ मैंने बता दिया सूडो यानी फॉल्स कैविटी पाया जाता है। Circulatory system and excretory system इसमें प्रेजेंट नहीं होता है, यानी फ्लेम सेल्स प्रेजेंट नहीं होता है, एक्सक्रेटरी सिस्टम होता है, फ्लेम सेल्स प्रेजेंट नहीं होता है। तो कुछ इसमें जो भी आपके ठीक लगे आप कर लेना, सैलेंट फीचर्स आप लिख लेना। देन उसके बाद पैरासाइटिक एडेप्टेशन के बारे में लिखना है कि किस तरीके से ये जो Hookworm होते हैं या फिर आपके Round worm होते हैं, ये किस तरीके से पैरासाइटिक एडेप्टेशन को एक्वायर करते हैं, ये आपको एक्सप्लेन करना है, यहाँ पे बताना है। देन उसके बाद क्या होता है ये बताना, ठीक है। उसके बाद एक्सप्लेन क्या करना है, adaptation that have taken the place in Ascaris lumbricoides, ठीक है, जो किस तरीके से एडेप्टेशन के ह्यूमन बॉडी के अंदर, इंटेस्टाइन के अंदर प्लेस होता है, तो वो उसके, उसके लिए उसके बाद है ये आपको बताना है, ठीक है। उसके बाद कुछ भी नहीं बचा आपका। देन उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है एनिलीडा। तो देन ये मेरी तरफ से ये आपके लिए चैप्टर कंप्लीट है पूरी तरीके से। उसके बाद हम एनिलीडा पढ़ेंगे, यानी इसमें आपको ट्रू मेटामेरिक सेगमेंटेशन मिलेगा पहली बार, ठीक है। तो नेक्स्ट वाला टॉपिक हमारा एनिलिडा रहने वाला है, ये वाला चैप्टर हमारी तरफ से कंप्लीट है। तो आई होप सो आप सभी को ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा, ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो फटाफट इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। और क्या है, जो हमारा कमेंट सेक्शन खाली पड़ा रहता है उसको भरिए भरिए, जो भी क्वेरी है वगैरह है वो हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। जो भी आपका, आपको प्रॉब्लम है, कोई फीडबैक देना चाहते हैं कि आपको वीडियो कैसा लगा कैसा नहीं लगा, वो भी आप दे सकते हैं। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और मैंने जो TELEGRAM Channel आपको शेयर करा है उसको फटाफट जाके वहाँ भी सब्सक्राइब करिए, ताकि जो आपके नोट्स वगैरह हो गए, जो भी अपडेट्स हो गए, वो आपको वहाँ पे टाइम टू टाइम मिलती रहे, ठीक है। मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।